तो हेलो गाईज, वेलकम बैक टू दा अनदर वीडियो अब यूटुबर्स लाइश्टाल तो आजम बात करने जा रहे है वर्ल्ड के सबसे चोटे सिंगर और बिग बॉस 16 रियालिटी शो के सिजन 16 के कॉंटेस्ट हैं अब्रू रोजिक के बारे में क्योंकि दुनिया के सबसे चोटे सिंगर में से एक जाने जाते है उन्हें इसके लिए काफी सारे अवार्ड भी मिले है आप मेंसे काफी लोगों ने इनने देखा होगा शायद ही कुछ लोग होंगे जो इनने नहीं जानते होंगे पर ये पूरे वर्ड में काफी जादा पॉपुलर माने जाते है तो आप में जो भी इनके फैंस है वो वीडियो को इंटक जरूर देखे और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना तो इनका पूरा नाम अबडू रोजिक है और इनका जनाम 3 सप्टेंबर 2003 को इशर दर्वा पंजाकेट जीला ताजिकिस्तान में हुआ इटकी उमर फिलाल 2022 के इसाब से 19 साल है और फिलाल ये तजकिस्तान में रहते है ये एक सिंगर, बॉक्सर, म्यूजिशियर और ब्लॉगर है और ये दुनिया के सबसे चोटे सिंगर में से एक जाने जाते है बच्पन में इनकी फाइनांशियल कंडिशन काफी ज़्यादा खराब उनकी फैमिली काफी ज़्यादा गरीब थी और अपने विमारी पे ध्यान न देते गए बात में तजाकिस्तान के ब्लॉगर और रैपर ने अबडू की सिंगिंग टैलेट को परखा और उन्हें फाइनांशियल हिल्प करके अपने साथ दुबई ले गए अबडू बस 6 साल के थे जब उन्होंने सिंगिंग के लिए शुरुआत की उनके कुछ पॉपुलर सॉंग्स जैसे की ओ दिल्ली जो क्योंकि उन्होंने 2019 में गाया था 2020 में चाकी चाकी बोरोर और 2021 में मोदर ये सारे उनके पॉपुलर सॉंग्स है ये के अलावा ये एक बॉक्सर भी है इन्होंने बहुत से MMA फाइट्स में भी पाटिस्पेट किया है में 2021 में उन्हें रशियन MMA फाइटर और टिक टॉकर अबडू की तरह ही बिमार है उन्होंने उन्हें MMA फाइट के लिए चैलेंज किया था 2020 में अबडू ने हिंदी सौंग इन्ना सुना गाया था जोकि काफी ज़्यादा पॉपुलर बना और उन्हें इंडिया से काफी ज़्यादा प्यार मिनने लगा 2022 में इन्हें AIFA अवर्ड 2022 के लिए एजगेस करके बुलाया गया अबू दाबी में उन्हें एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा सौंग आया था जोकि उन्हें बॉलिवूड एक्टर सलमान खान को डेडिकेट किया था ये 2022 के पॉपुलर सोशल मिडिया स्टार में से एक माने जाते है और फिलाल ये बिग बॉस रियालिटी शो के सिजन 16 के कोंटेस्टेंट रहने वाले है इस्टाग्राम पे ऑक्टॉमबर 2022 के इसाफ से 3.8 मिलियन फॉलवर्स है तो आपने से कौन को नपडू के फैंस है मुझे कमेंट सेक्शन में जरू बताना